Hey guys, welcome to civil users दोस्तो आज की इस वीडियो में फिर से हम बात करेंगे 30 feet by 40 feet के plot के design के बारे में और इस plot को हमें 3BHK house plan as per वास्तू के हिसाब से design करना है और वैंस मज़े की बात पता क्या है इस plot के design में क्योंकि ये जो plot है वो south facing है तो आपको इस वीडियो में एक extra चीज सीखने को मिलेगी कि अगर आपका भी plot south facing है तो आप उसको किस तरह से वास्तू के रुषा design कर सकते हो अब हमें इस plot में क्या-क्या बनाना है देखिए सबसे पहले 3 bedroom with 1 attached toilet और Almira 3 bedrooms में possible हो सके तो next lobby, open kitchen, pooja space, staircase, store room, common toilet और एक car parking भी हमें इस plot में design करके देनी है तो आईए अभी मैं आपको लेके चलता हूँ directly design पे तो friends आप लोग skin पर देख सकते हो मैंने इस 30 feet by 40 feet के plot में ये 3BH के house plan as per client requirement कुछ इस तरह से design किया हुआ है और इस plan में कौन सी चीज वास्तों के सही है और कौन सी गलत है उसके बारे में discuss करेंगे हम इस वीडियो के end में आईए उससे पहले मैं आपको इस plan को step by step समझा देता हूँ तो सबसे पहले बात करेंगे हम घर में entrance के लिए तो 9 feet चोड़ा right side में gate आपको मिलता है तो 10 inch का next अभी हम चलते है घर में main entrance की तरफ तो 4 foot चोड़ा आपको यहाँ पर main door मिलता है इस main door से आप घर में entry करेंगे तो सबसे पहले आपको living area मिलता है 16 feet 7 inch by 11 feet 7 inch का बहुती अच्छा space आपको मिल जाता है living area का और यहाँ पर living area में ही हमने एक पूजा का space भी बना हुआ है next आप living area से आगे चलते हो तो आपको यहाँ पर kitchen मिलती है 7 feet 3 inch by 8 feet 6 inch की open kitchen है जिसमें हमने 2 feet चोड़ी Lcp की slab दी हुई है यह gas, यह sink, यह refrigerator है next आप आगे चलते हो तो master bedroom में entry करते हो 11 feet 6 inch by 12 feet 6 inch की master bedroom है जिसके साथ में हमने एक store room भी attach दिया हुआ है 6 feet by 6 feet 6 inch की store room है जिसमें 2 feet चोड़ी हमने slab डाली हुई है और यह ventilator है proper रोशनी के लिए इस bedroom के ventilation के लिए हमने यह यह window दी हुई है और इसी bedroom के साथ में एक attach almira भी हमने दी हुई है नेक्स आप इस bedroom से आगे चलते हो तो दूसरे bedroom में entry करते हो 11 feet 6 inch by 12 feet 4 inch का यह bedroom है जिसके साथ में यह almira भी हमने attach की हुई है नेक्स एक toilet भी हमने attach किया हुआ है 7 feet by 4 feet 4 inch का यह toilet का size है जिसमें यह ventilator है proper रोशनी के लिए ventilation कहां से मिलेगा इस toilet को और इस bedroom को यहाँ पर आप OTS देख सकते हो इस OTS से इस toilet को इस bedroom को इस toilet को और इस bedroom को चारो को ventilation मिलेगा 9 feet 3 inch by 4 feet का यह OTS है और इस OTS में entrance के लिए हमने इस bedroom में door window attach दिये हुए है नेक्स आप इस bedroom से भाहर आते हो तो common toilet आपको मिलता है 4 feet 9 inch by 6 feet 7 inch का जिसमें यह ventilator proper रोशनी के लिए उसके बाद आप इस toilet से भाहर आते हो तो आपको एक और bedroom मिलता है 11 feet 6 inch by 11 feet का जिसमें यह window दी गई है ventilation के लिए उसके बाद अगर बात करें इस house plan के roof projection के बारे में तो front में आप देख सकते हो 3 feet चोड़ा हमने यह आपे छज़ा use किया हुआ है तो fans यह तो बात हुई इस house plan की अभी next बात करेंगे कि इस house plan में कौन सी चीज वास्तु के साब से सही है और कौन सी गलत है अगर सबसे पहले हम बात करें entrance की तो basically हमारे पास सिर्फ दो ही entrance है या तो हम यहाँ पे southwest में entry कर सकते हैं या फिर south east में या निकि या तो हम इस side में entrance करेंगे या फिर इस side में लेकिन वास्तु के साब से ये वाली side जो है वो गलत होती है तो इस side में कभी भी आपको entrance नहीं देनी है as per वास्तु south facing मकान के लिए तो south east corner से आप entrance कर सकते हो ये वास्तु के साब से बिल्कुल सही है उसके बाद यहाँ पे आपको parking मिलती है south east corner में जो की वास्तु के अनुसार बिल्कुल ही गलत है south east corner में आपको कभी भी parking नहीं बनानी चाहिए clear है उसके बाद next बात करेंगे staircase के बारे में तो सबसे पहले staircase आपकी सही इसलिए हो जाती है क्योंकि ये clock watch direction में है उसके बाद दूसरी अच्छी बात ये है staircase के लिए कि staircase आपकी south की दिवार से touch है यानि कि यहाँ पे इस side में touch है कि也ष्ट के सही है next आपका store room भी वास्तू के सही है southwest corner में यानि कि यहां पे बन रहा है उसके बाद master bedroom भी आपका वास्तू के सही है next अगर बात करें kitchen की तो kitchen आपकी थोड़ी सी गलत है और थोड़ी सी सही है अगर best position की बात करें हम किचन की तो कहां पर यहां पर आपकी किचन अगर बनाई जाती तो बेस्ट होती नेक्स्ट अगर हम बात करें पूजा स्पेस की तो देखे बेस्ट पोजिशन तो नहीं है पूजा स्पेस की वास्तू के साब से पूजा स्पेस सही है बट अगर best position की बात की जाए कहाँ पे ज़ादा अच्छा रहता पूजा स्पेस तो यहाँ पे अगर कहीं आप बनाते पूजा स्पेस तो बहुत ही ज़ादा अच्छा रहता ऐस पर वास्तू उसके हिसाब से है जो टॉयलेट है यह आपका आदा टॉयलेट आ रहा है यहाँ पे नई बना सकते उसके बाद अगर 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 बनाते हैं सेप्टिक टैंक तो देखिए प्रॉब्लम आएगी सफाई करने में जब आपका टेंक भर जाएगा तब आप उसको सफाई कैसे करोगे अगर पीछे सेप्टिक टेंक आपने बना दिया तो अभी हमें फ्रंट में सेप्टिक टेंक बनाने तो कहां पे हम बना सकते हैं वास्तू के हिसाब से ताकि हमारा वास्तू भी गड़बड ना हो तो देखिए यहां पे आप यह मिड में 4 वाई 7 का सेप्टिक टेंक बना सकते हो यह ध्यान रगना है आपको कि आपका सेप्टिक टेंक इस दिवा से इस्ट फेसिंग साइड बे यानि कि यहां पे टच नहीं होना चाहिए सिर्फ इतने ही एरिये में आपको 4 विट वैस 7 विट के एरिये में सेप्टिक टेंक बनाना है उसके बाद एक चीज़ के बारे में और मैं आपको बताना चाहता हूँ तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है और फेंस मैं आपको बता दू फिर से कि कोई भी प्लान 100% वास्तु के साब से नहीं बन पाता है यह मैं आपको पहले भी अपनी कई वीडियो में बता चुका हूँ तो दोस्तों यह प्लान आपको कैसा लगा प्लीज कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरू बताईएगा और इसी तरह की वीडियो के लिए साथ ही आपके अपने चैनल सिविल यूजर्स को भी सबस्काइब जरू कर लीजिएगा तो चले फैंस आज की इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्यू बाबाई